इस अनिमेशन फो ट्रांजिस्टर वर्किंग ट्रांजिस्टर कैसे काम काते है तो अभी क्लेक्टर ओफ है तो अमेटर बेस फोर्वड बाइस जो फोर्वड बाइस है अमेटर बीज एन्पी न्टरंजिस्टर हम इंक्रीस कर रहा है फोर्वड बाइस को हम अमेटर को अभी इंक्रीज करेंगे increase करेंगे तो थोड़ा थोड़ा increase कर रहे हैं लगी का 0.2 पर पहुंचा 0.25 0.3 0.32 forward bias ammeter base और जैसे ही ये अब green में पहुंचने वाला है 0.6 से जादा तो ammeter से एक जित जादा हो गया है आप बस ammeter से ये base में आ गए है base में बहुत कम होल है जिसके करेंट 20 करेंट बहुत थोड़ा होगा ammeter से 20 की तरफ करेंगे अब मैं फिर डाउन कर रहा हूँ और 0.6 से डाउन हो गया तो no current 0.6 से अब तो current कौन से करेंट 20 करेंट क्यों collector off है न अभी तो ये current ऐसे 0.6 से down जाओगे तो कोई current नहीं है अब फिर उपर जाओगे तो green में जाओगे तो base current तब शुरू होगा ओकी base current बहुत कम होगा क्योंकि hole बहुत कम है तो इस तरह से ही ammeter से अब अब हमने देखना collector का क्या role है मैंने अब collector को on कर दिया reverse pricing को जैसे ही हम इसको increase काते है ammeter base को और हम green में पहुंच रहे हैं तो green में पहुंचने से जैसे green को अब एकदम current शुरू हो गया collector current ammeter से collector current एकदम शुरू हो गया क्योंकि collector on हो गया reverse pricing on है base current है अभी भी बहुत कम पर जाओगे इसको आप down करोगे यह देखो फिर collector current बंद हो गया फिर शुरू हो गया collector current जैसे ही शुरू हो गया और फिर यह बंद हो गया तो जैसे हम इसको cross काते हैं green में आते हैं forward biasing ammeter base की 0.6 से ज़्यादा होने चाहिए तब ही collector current होता है collector current reverse bias होने के बाद भी current तब होगा यदि 0.6 से ammeter base की वोल्ट जादा होगी तो दो बाते हैं collector on भी होना चाहिए कर दो तो कर तो कर दो प्रित उधिए प्रुग झाल, झाल, झाल